हाँ एक important बात है कि सूरज को study करने के लिए NASA copyright अवि जह है ना, इन्वोंने पारकर प्रोब ठीक है ना, पारकर प्रोब एक mission बेजा है अबी. पारकर प्रोब नाम का एक mission बेजा है अबी recently ये किसलिए बेजा है सूरज का अध्यन करने के लिए अहां सुरज का अध्यन करने के लिए नासाने पार कर रो बारत का इसरो है ना बारत का इसरो कोन है इसरो इसरो जो है ना इसने उन्हें बेजा आदित्य लवन नाम का मिशन किस नाम से मिशन बेजा है आदित्य लवन ठीक है ना यह देखो आदित्य L1 नाम का उपग्रह भीजा है अब यह देखो L1, L2, L3, L4 यह कई सारे पॉइंट होते हैं इन पॉइंट का मतलब यह होता है कि जहां पे सूरजकार पृत्वी का गुर्तवाकरशन जो है ना वो ना लगता हो ठीक है ना सूरजका और पृत्वी का गुर्तवाकरशन ना लगता हो ठीक है ना ठीक है तो यह बात आप लोगों को यहां से याद कर लेनी है डियर ठीक है ना समझ गए आप लो ठीक है जी उसके बाद में हमारा जो है ना अगला क्युस्टन हमारा क्या रहने वाला है डियर नेक्स्ट क्युस्टन आपका क्या रहने वाला है डियर ठीक है नेमलिक्त में से किस प्रिकरिया में सूरज की उर्जा जो होती है वो नहीं तो होती है ठीक है ना मतलब सूरज जो होता है वो सूरज किस प्रिकरिया से जो है ना आपका वो उर्जा सूरज के अंदर जो एनरजी होती है ना वो किस वज़े से आती है तो सूरज के अंदर एनरजी जो आती है ना वो आती है नाभी किया सल्यन से कैसे आती है नाभी किया सल्यन से इसको कहते हैं इंगलिस में क्या कहते हैं इसको हम लोग इसको इंग फ्यूजन का मतलब होता है कि जोड़ना और विखन अरेक होता है विखन इसका मतलब होता है तोड़ना तो जोड़ना सूरज के अंदर क्या होता है हाइट्रोजन प्लस हाइट्रोजन मिलता है तो हिलियम बन जाता है ठीक है और जो आपका एटम बम है उसके अंदर तूटने वाली प्रिक्रिया होती है, तो ये बहुत बात भी आप लोगों को यहाँ से याद कर लेना है, चलो, ठीक है नहीं लड़ेंगे बच्चे दो, निम्लिक्त में से लाल ग्रे किसे कहते हैं, तेही सवाल होगे तीस ही बच्चे हैं, तीस तक ही है बच्चे है, ठीक है साथ ही सव मंगल मामा है, मामा कौन है हमारे मंगल मामा, तो सुनील कोन है सुनील मामा, अच्छा सुनील मामा हो, अच्छा मंगल मामा होते है हमारे लाल गर्य मंगल गर्य को, क्यों कहते है लाल गर्य इसको, इसका लाल गर्य कहने का एक कारण है, क्योंकि इस पर iron के oxide जो है ना वो थोड़े से जादा है इसी करके इसको लाल गरे कहा करते है अच्छा दुनिया के अंदर सबसे उंचा परवत कोन सा है उसका नाम है दुनिया का सबसे उंचा परवत का जो नाम है ना वो है आपका उसका नाम है मांट एवरेस्ट माउंट एवरेस के उंचाई 8,848.86 मिटर होती है आपकी लेकिन इस ब्रमांड के अंदर सबसे बड़ा जो परवत है वो है निक्स ओलम्पिया उसका नाम क्या है निक्स ओलम्पिया ठीक है ना और ये इस माउंट एवरेस से तीन गुना उंचा है ठीक है आपका माउंट एव एवरेस से तीन गुना ज्यादा उंचा है ठीक है जी सी ओफ ट्रिंकलिटी जो है ना ये कहां पे पढ़ता है सी ओफ ट्रिंकलिटी तो सूरज पे पढ़ता है या कहां पे पढ़ता है ये सी ओफ ट्रिंकलिटी जो है ना किस जगह पे आता है आपका तो ये आता है जी आप का चंद्रमा पे यानि कि सीत सागर ये आप से पूछा भी गया है कई बार ठीक है यह यहाँ पे आता है सीत सागर ठीक है इसको कहा करते हैं शांती का सागर भी इसको कहते हैं इसको शांती का सागर कहते हैं इसके दूल के मैदान है ठीक है इस पर काले दब्बे भी हैं ब्रसपती गरह पर लाल और पिले दब्बे पाए जाते हैं यह बात आपको याद रखनी है चांद पर पहला आदमी कौन था जिसने कदम रखा था नील आमस्ट्रॉंग नील आमस्ट्रॉंग ने कदम रखा था साथ में थे एडविन एलिडरन एडविन एलिडरन थे इन्होंने साथ के साथ प्रिथवी से चांद का पार्षव भाग दिखाई देता है क्यों ऐसा होता है प्रिथवी से चांद का पार्षव भाग दिखाई क्यों देता है क्योंकि उसके गुर्णन और परिकर्मन चांद 27 दिनों में परिकर्मा पूरी कर लेता है अपना 27 ही नक्स्तर होते हैं और हमारा चंद्रमा एक प्राकरती कुप ग्रह है किस ग्रह पर जल चक्र यानि की वाटर साइकल हमारे एक ही मोटर साइकल नहीं ही पाया जाता है जिस ग्रह पर हम लोग रहते हैं और प्रित्वी को नीला ग्रह भी कहा जाता है प्रित्वी को नीला ग्रह भी कहते हैं ठीक है ना प्रित्वी को ब्लू प्लैनेट भी कहते हैं और प्रित्वी पर 71% बाग पर पानी पाया जाता है बच्चों को पताओ प्रिथिविय पे कितना परसेंट पानी है? लिए 18 पानी नी नहीं है भारत में राज्य कितने है data नीपहारी कितना परसेंट है? 28 नी नै 70 वे जमीन जमीन जो है न 29 परसेंटेज है यह इतना मैं नरस्री में ठाँ न तो मेरे को ये सारी चीज़ याद होगी थी, पता दे रुगा? हाँ, मैं एक लाश में था तु मेरे साथ पढ़ता था उस टेम? हाँ अच्छा रहे, ठीक है, चालो, अगला सवाल सुद्र ग्रे कहां पाए जाते हैं? अब सवाल आप से पूछा है सुद्र ग्रे को बोलते हैं अब देखते हैं, अब देखते हैं अब देखते हैं, अब देखो यहाँ पर बताता हूँ एक ग्रे है, मंगल ग्रे ठीक है न, मंगल मामा थे हमारे ठीक है न, मंगल मंगल मामा एक ग्रह है हमारा बरस्पती जिसको वीर ग्रह भी कहते हैं ठीक है अब वीर और मंगल बनलब इन दोनों के बीच में जो छोटे छोटे आपके कन पाए जाते हैं उनको आप लोग सुद्र ग्रह कहते हो उनको आप लोग सुद्र ग्रह कहते हो हार, उनको इंगलिस में कहते हैं, एस्ट्रोइड कहते हैं, पहला जो सुद्र ग्रै को जा गया था, उसका नाम था, सीरस, क्या नाम था, सीरस, ठीक है ना, पहला सुद्र ग्रै को जा गया था, सीरस खो जा गया था, ठीक है ना, पहला सुद्र ग्रै को जा था, सीरस, सीरस, ठ चीक है जी चलो जी वेरी गूड अब तीन सवाल हो रहते हैं जी हमारे ठीक है ना एचाई इस सवाल का साइण सर आपने क्या दिया है तू जीत गया बिलकुल ठीक है ना मंगल और ब्रसपती के बीच में पाये जाता है जी वेरी कुड शाबास अगला सवाल पढ़ाते हैं नेक्स्ट क्योस्ट वेरी कौन सा है जिसका प्रिष्टिय ताप सबसे जादा है मतलब ऐसा ग्रे जो है उसका नाम बताना है जो इन में से सबसे जादा गरम है बताओ ये है बुद्ध ग्रे ठीक है ना तो सबसे जादा गरम ग्रे जो है ना वो डी आप्शन जो है ना वो आप लोगों को यहाँ से याद कर लेनी है ठीक है ना? हाँ जी मारो बाणू जी हो यहो मारो बाणू हो ठीक है ना? तो हलो मिस्टर शाबास अभी कौन सा ग्रह है जी? बुद्ध ग्रह है ठीक है ना? बुद्ध ग्रह है ठीक है? यह बुद्ध ग्रह ठीक है यह बुद्ध ग्रह है आपका तो बुद्ध ग्रह जो है क्यों जी आपने तो बताया था कि सबसे गरम ग्रह तो सुकर ग्रह होता है बुद्ध ग्रह तो गरम नहीं होता है फिर आपने यहापे बुद्ध ग्रह क्यों बता दिया क्योंकि option में बु बुद्ध, बुद्ध के बाद में कौन सा ग्रे आता है, सुक्र ग्रे आता है, सबसे गरम ग्रे तो सुक्र ग्रे है, लेकिन आप्शन में तो नहीं दे रखा, नहीं दे रखा न, तो इस करके आपकों सा लगा देंगे, बुद्ध, बुद्ध, very good, simple, clapping, ठीक है न, समझ गे, चैलो जिश, आबास, very good, अब अगला सवाल समझाते हैं, आपको, अगला सवाल समझाते हैं, आपको, ठीक है, next question, तरको सब याद है, very good, याद, चीक, अलक्षा पबल्क स्कूल में यही चीज बढ़ाई थी तुमें आ, बरस्पती के वल्ले, रिंग, ठीक है न, बरस्पती के रिंग जो है न वो बेटा बने वे हैं सिलीकेटों से बने वे हैं सिलीकेटों से बने वे हैं किसे बने वे हैं सिलीकेट से बने वे हैं बरस्पती के वल्लों की खोज कब हुई थी 1979 में हुई थी किसने करी थी वाइजर वन स्पेस प्रोब जो है ना उस ने खोजगरी थी बरस बरस्पती वो ग्रैज इस पे आपके लाल और पीले रंगे दबे पाए दबे पाए जाते हैं ठीक है ना हाँ लास्ट सवाल है बस लास्ट क्यों से ने बेटा सुपर नोवा क्या है सुपर नोवा सूपर नोवा क्या है बताओ बाब आप बताओ खड़े गरताओ ऐसे दिख नहीं रहा अब देखो कौन सा है दिख गया ब्लेक ओल तुक्का डंसे मारो बिटा तुक्का गल्थ लग रहा है आज आपका हाँ ये तो सवाल हो गया सूपर नोवा क्या बताओ इस पे लगाओं इस पे लगाओं इस पे लगाओं इस पे लगाओं तुक्का वो तो सवाल ही है अराम खोर अंसर बताओ ये है समझ में आई फिर ठीक है समझ में आगी ठीक है गिर जाता थो तो छो हाई विश्पो टक्तारा है इसको रक्त दानाव कहते है थिक ना ये फ्रैंग्लिन बहिया से डरता है चलो ओ ठीक जी अब हमारा आज का शेशन पूरा हुआ थीक ना आज का शेशन तो कैसा था पता नहीं लेकिन जैसा भी था आज हमने मामा और बांजाने दोनों ने आपको लगवग लगवग जो है ना वो पढ़ा दिया है ठीक है लैख तो अब आप सोगोज जाए और चैनल को सबस्क्राइब सबस्क्राइब Most हाँ हम अब जा है गर पे ठीक है हम अब गर पे जा रहें वीडियो को लाइक भी देना चन को सचाऊब भी करेना बाइ बत्चो घ्ल कमल आइगे बच्छो कल मिलेंगे बत्चो फीक है कल भी दुबारा क्लास में लेखे आँ उदर को तेर को लगता है अब दुबार हमें कभी तेर को कलास में लिखे आउंगा ऐसा तेर को महसूस हुआ चलो यार ठीक है तो आज का कलास इतना ही था कल मिलेंगे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जुरूर करना यार बच्चे ने कहा है मान लेना अब छों करा बत्चो, बच्चोको बोल दो अभी बच्चों से बात करनी है औलो रूपर कुर्शी पे चर्ड़े करो बच्चों से बात करनी है तो लो आप सभी चलने के लिए धाइकakers जाने है आप सिखाइब कृशिा ने कृस्टоминаu बच्चो ने गए जो बच्चो अगर बेश श्चाहिब कहते न बच्चो श्कूल में भी श्चाहिब कहा हो बच्चो ठीक है एक पोईम को सुना तो एक पोईम पोईम सुनाने की बात वरी पोईम मचली ममना तो मैं बतातु हूं मचली है लिए मचली में ममुगा जे मादूगा यह मैं अधी कना श्काय था अधी को श्कोर मैं पड़ाती है मैडम पढ़ाती है अच्छा मैडम अच्छी लगते है क्या दिकत है चलो कोई बाद अच्छा फिर यह मचली जलकी रानी हो तो सुना दो अभी इसको लगाई रखो और यह बता हो कि हम बच्छों से कुछ और चैनल का सब्सक्राइब जिन्होंने किया उनको थैंक्यू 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 नहीं बोलना थेंको बच्चे नेंगा से सब्सक्राइब कर दिया स्कूल में हां गपने पी एक बच्चतो फ्लेश है वह बोते जदी इस गपपर पूच जाता है है कर फ्लेश हां वह हां वह समय है तो फिर उसे मैं मैं और और ये कह रहे हैं कि बच्चे जो ना आपसे ये अब और एक्सराइज कैसे करते हो आप में बताता है हूं यहीं पर करनी है बस कुर्ची पर जो करनी है अब आपका जीवन में क्या बनने का सपना है हां क्या बनना चापते हो जिन्दगी में आप इसे सिर मकषे बताता है वो यह मैं शेय मननूंगा जैसे सर दुझे पढ़ाते सपनेने उन और का आपके अपर सिंग्गे पह्चाओंगे आपना क्या था स्क्राइव प्रसाइब जहिर समद्गी शोड़ दो माइक को छोड़ दो माइक को छोड़ दो यार गया पाल लेटा तुक दुग छीजों का कि अब अगर बच्चो एक दांच है देज की का ते परमा कलेंदे जद हैना में सपना रहता था गांपर हाँ हाँ बच्चों में स्पने में बहुत कुछ कर दा था हाँ सपने में भी हाँ बच्चों गो रिमोट कंट्रोल कार दिखा दिखाओगे नहीं दिखाओ दूगा लओ जल्दी लओ चलो आज इसके दो तमन्ना बुरी हुई कि मामा आपके स्कूल जाना है रोज करता था कर T बच्च अच्च होते हैं तेरे ज़ाय से अच्छे हैं किस ने का दो च्छा है नहीं का रा है नहीं का है बच्चों में अच्छा इय्मोट है ऐसे बतन दबाता है अब बच्चों को बाई बोल दे बाई बच्चों हम गैपे जाए है और चैनल को शर्चाइब कर देना गैपे हाँ एक फ्रेश बच्चा होता है और वीडियो को फ्रेश बच्चा होता है वो बच्च जद्धी पहुंच जाता है एक फ्रेश बच्चा हम बहुत अच्छा होता है वह और अभी वीडियो को लाइक नहीं करना वीडियो को लाइक तो बोल दिया बोल दिया सब्सक्राइब कर दिया बच्चो सारे सो जाओ बच्चो सारे सो जाओ अगर पर जाओ ठीज बच्छे जाओ बाइए इसको बने सद्टो ममा हाँ आपको किसको किसको सद्ट अच्छा डिस्टल बोर्ड को क्या बस आ रहा हूं कहीं नहीं जाना दो में रुख जा बस कोई सरार्थ नहीं करने किसी भी परकार की